नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है फंड टॉक में। जैसे कि आप जानते हैं कि शेयर बाज़ार में जब हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, निवेश करते हैं, तो दो भावनाएँ सबसे ज़्यादा प्रचलित रहती हैं, भय और लोभ। अगर हम भय के बारे में बात करें, भय में क्या होता है, जब आदमी डरता है, इक्विटी मार्केट से डर लगता है, तो वो इक्विटी मार्केट में निवेश भी कम करता है। उसका विपरीत है लोभ। जब लोभ ज़्यादा रहता है, मतलब इक्विटी मार्केट चढ़ रहा है, तेज़ी से चढ़ रहा है, तो वो इक्विटी मार्केट में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करता है और जब वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करता है तो जो उसका Asset allocation है उसमें चेंजेस आते हैं और वो ओवरबोर्ड हो जाता है इक्विटी में। यही सब डिस्कस करने के लिए आज हमारे साथ श्रीनिवासन रामामूर्ति हैं, जो कि को फंड मैनेजर हैं H D F C hybrid debt fund के, H D F C equity saving fund के, H D F C multi asset fund, H D F C asset allocator fund of fund and H D F C retirement saving fund and H D F C balance advantage fund. तो इन सब के बारे में आज हम लोग विस्तृत रूप से बात करेंगे। मेरा नाम संदीप सिंह ही है और मेरे साथ श्रीनिवासन रामामूर्ति जी हैं। श्रीनिवासन जी, हम लोग शुरुआत करते हैं कि हाइब्रिड फंड्स होते क्या हैं और उनके क्या-क्या यूजेज हैं इस प्रोडक्ट में।
श्योर। नमस्ते संदीप जी, नमस्ते दर्शकों को। सो हाइब्रिड उन फंड्स को हम कहते हैं uh, जिनमें दो या ज़्यादा Asset classes पे हमारा एक्सपोजर रहता है। तो uh, आपने जैसे बताया इक्विटी और डेट है जो uh, बहुत प्रोमिनेंट Asset classes हैं। इनके अलावा हम भारत में Gold काफ़ी फंड्स देखते हैं जिनमें Gold भी शामिल रहता है। बाहर अगर हम देखें विदेश में तो और भी Asset classes है जैसे REITs है, real investment, real estate investment trust या फिर ऑल्टरनेट एसेट्स, पी या वीसी टाइप के एसेट्स हो गए, वो सारे भी काफ़ी यूज़ होते हैं इंडिया में। वो उनमें लिक्विडिटी और डेप्थ अभी कम होने की वजह से वो उन वो एट स्केल हम यूज़ नहीं कर पाते हैं, बट बट होपफुली भविष्य में हम उनको भी यूज़ कर पाएंगे। और अगर आप, आप अगर टाइप्स की बात करें हाइब्रिड फंड्स की, तो मैं ये मानता हूँ कि हाइब्रिड फंड्स आपका एक आपको ट्रांजिशन देता है एक बहुत Conservative इन्वेस्टर को जो डेट इन्वेस्टर है एंड जो स्लोली माइग्रेट कर सकता है वो बेस्ड ऑन उसकी रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से to a, to a fund which is very aggressive, which is almost like equity के uh, मुकाबले आसपास के फंड्स में। तो ये आपको बहुत, आई मीन डिपेंडिंग ऑन कि आपने किस प्रोपोर्शन में इक्विटी, डेट और Gold को uh, अपने, अपने इसमें शामिल किया है अपने एसेट क्लास मिक्स में, उस प्रोडक्ट का वैसा uh, ये हो जाता है, uh, उसकी प्रॉपर्टीज़ वैसी हो जाती है कि वो आपको बहुत ज़्यादा आपको सेफ्टी फोकस्ड इन्वेस्टर है वो क्लोज टू डेट फंड रह सकता है, और जो इक्विटी थोड़ा Aggressive टाइप का इन्वेस्टर है वो क्लोज टू इक्विटी फंड हो सकता है, but with the end objective कि आपका जो उतार चढ़ाव है उसका जो एनएवी में या रिटर्न प्रोफाइल में वो आपका थोड़ा संभल के रहे, कम रहे। करेक्ट।
शनि, हम लोगों ने अभी बात करा हाइब्रिड फंड्स के बारे में, तो आप इसके बारे में थोड़ा सा और विस्तृत रूप से बताएंगे कि हमें हाइब्रिड फंड्स में क्यों इन्वेस्टमेंट करना चाहिए?
ज़रूर। देखिए, हम हम जो भी एसेट मैनेजमेंट प्रोडक्ट लेते हैं आ, उसका एक कोर ऑब्जेक्टिव जो होता है वो ये है कि हम हमारा जो हम रियल इकोनॉमी, रियल लाइफ में हम जो खर्चा करते हैं, जैसे आप मान लीजिए कि किसी के एजुकेशन के लिए खर्चा करना है, किसी को हेल्थ केयर के लिए खर्चा करना है, Retirement के बाद आपके डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए आपको खर्चा कर, खर्चे करने हैं, और ये सारी चीज़ें स्केल होती हैं महंगाई या Inflation के रेट से। तो आपको किसी भी प्रोडक्ट में ये बहुत अनिवार्य हो जाता है कि वो प्रोडक्ट आपका Inflation को ओवर लॉन्ग पीरियड्स बीट कर पाए। तो वो एक रिक्वायरमेंट आपकी आ जाती है। और दूसरी रिक्वायरमेंट है कि आपके प्रोडक्ट में आप बहुत ज़्यादा आपके नियर टर्म में, जो हम आजकल और शॉर्ट टर्म की बात करते हैं, एक महीने, तीन महीने, छः महीने में बड़े ड्रॉडाउन्स नहीं आने चाहिए, क्योंकि वो भी आपको इम्पीड कर सकता है आपके ऑब्जेक्टिव्स को मीट करने के लिए। क्योंकि जब आपकी फंड की रिक्वायरमेंट है तब आपकी आ, आपकी मार्केट डाउन है तो आप फिर आप उतना आ, निकाल नहीं पा रहे हैं जितना कि आपको ज़रूरत है। सो, अगर हम Inflation का ऑब्जेक्टिव देखें, जो लॉन्ग टर्म वाला ऑब्जेक्टिव है, उसके लिए तो इक्विटी बहुत ही बढ़िया एसेट क्लास है और वो हमने देखा है कि अक्रॉस टाइम फ्रेम्स उन्होंने उसने काफ़ी अच्छे मार्जिन से Inflation को बीट किया है। एट द सेम टाइम अगर हम शॉर्ट टाइम फ्रेम की बात करें जहाँ पे हमें रेगुलर I mean इन, इन या रेगुलर कैश फ्लो चाहिए, वैसी अगर किसी की रिक्वायरमेंट है तो ट्रेडिशनल फिक्स्ड इनकम प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे काम आते हैं उस उस केस में। लेकिन हमारा यूज़ केस जनरली इन दोनों के बीच का रहता है। I mean for most individuals हम अगर देखें कि हमें आज जो पैसा हमें खर्च करने हैं और जो फ्यूचर के लिए हमें वेल्थ बिल्ड करना है, ये दोनों पैरेलली जाना है। और जैसे ही ये दोनों ऑब्जेक्टिव्स को हम मिलाने की कोशिश करते हैं, उसी जगह पे मेरे मेरे ख्याल से हाइब्रिड जो प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा उम्दा है compare to either of these two extremes. And and hybrid funds के साथ एक दो और एडवांटेजेस भी हैं, जैसे कि हम रीबैलेंस पोर्टफोलियो को करते हैं तो उससे ऑटोमेटिकली आपका रिस्क रिवॉर्ड इक्वेशन हर पॉइंट पे uh, बेहतर होते जाता है प्रोडक्ट का। और आ, क्योंकि उतार चढ़ाव इसमें कम रहता है एनएवी का, तो उस हिसाब से आपने जो पहले बात किया लोभ और भय का, वो आ, वो जो सेंटिमेंट्स हैं वो भी थोड़े आ, कम हो जाते हैं, इसलिए इन्वेस्टर्स की मिसटाइम्ड एंट्रीज और एग्जिट्स प्रोडक्ट्स से भी आ, थोड़े कम हो जाते हैं। तो मैं मानता हूँ ये सब रीजंस हैं जिस वजह से किसी भी इन्वेस्टर को हाइब्रिड फंड्स अपने पोर्टफोलियो में कंसिडर करना चाहिए।
और मेरे ख्याल से एक और इसमें हम लोग फ़ायदा जोड़ सकते हैं कि ये जितने भी हाइब्रिड फंड्स हैं ये एक Tax efficient भी होते हैं, बिकॉज़ क्योंकि आप एक फंड मैनेजर ही इसमें इक्विटी और डेट में रीबैलेंस करते रहते हैं, टू that extent आपका जो टैक्स का जो कैलकुलेशन है वो थोड़ा कम आता है इन्वेस्टर के पास। चलिए, हम लोग जैसे हाइब्रिड फंड्स के बारे में बात कर रहे थे, अगर हम लोग म्यूचुअल फंड के एसेट्स के बारे में टोटल बात करें तो करीब करीब बारह-तेरह परसेंट के आसपास जो टोटल म्यूचुअल फंड का एसेट्स है वो हाइब्रिड फंड्स में है। और इनमें से जो दो Asset classes जिनमें सबसे ज़्यादा पैसा है वो है Aggressive हाइब्रिड फंड और बैलेंस एडवांटेज फंड, जो कि हमारे पास H D F C hybrid equity हो गया और H D F C balance advantage fund हो गया। क्या आप इन दोनों के बारे में थोड़ा सा आप डिफरेंस के बारे में आप बता पाएंगे?
ज़रूर। ये दोनों बहुत ही अलग टाइप के प्रोडक्ट्स हैं और दोनों इक्विटी ओरिएंटेड प्रोडक्ट्स हैं। ये एक कॉमनैलिटी है, लेकिन अगर हम देखें कि इनमें जो इक्विटी का एसेट एलोके इक्विटी का जो रेंज रहता है वो इन दोनों में बहुत फ़र्क है। जैसे कि Aggressive हाइब्रिड में आपका नॉर्मली जो इक्विटी परसेंटेज एलोकेशन रहता है वो रेंज 65% टू 80% का रेंज रहता है। और हम अगर बैलेंस्ड एडवांटेज की बात करें तो वहाँ पे आ, भले ही ओवरऑल इक्विटी 65 टू 90% रह सकता है या 80% किसी किसी केसेस में, डिपेंडिंग ऑन किस फंड हाउस ने क्या रेंज चूज़ किया है, लेकिन आपका जो अनहेज्ड इक्विटी एक्सपोजर है वो 0% से शुरू हो सकता है। तो ये रेंज आपका बढ़ के ऑलमोस्ट 0% टू 80% या 0% टू 90% हो जाता है। और अगर हम पूरा रेंज का यूज़ ना भी करें तो फिर भी वो 30 टू 80 या 40 टू 80% के रेंज में आप इक्विटी को चेंज कर सकते हो। तो इस वजह से आपका जो Aggressive हाइब्रिड है आ, कम, उसके मुकाबले जनरली स्पीकिंग बैलेंस्ड एडवांटेज थोड़ी और लेस वोलेटाइल हो सकती है, क्योंकि इसमें आप Asset allocation डायनामिकली मैनेज कर सकते हो और मार्केट के किसी भी साइकिल में जब इक्विटी आपको ज़्यादा अनअट्रैक्टिव लगे versus debt and vice versa, तो आप वो मिक्स को और ज़्यादा हमें और ज़्यादा लेवल तक चेंज कर सकते हो to give the investor a better जो रिस्क एडजस्टेड आउटकम हम जो बोलते हैं वो इन्वेस्टर के लिए बेहतर हो सकता है।
चलिए, हम लोग अभी जैसे H D F C balance advantage fund के बारे में बात कर रहे थे, तो आप हमें इसमें बताएंगे कि इक्विटी का जो एलोकेशन है वो हम लोग किस तरह से इसको डिसाइड करते हैं कि कितना प्रतिशत हमें इसमें इक्विटी में एलोकेशन करना है।
हाँ, तो ये हम जो H D F C बैलेंस्ड एडवांटेज fund है इसमें हम एक फ्रेमवर्क बेस्ड अप्रोच फॉलो करते हैं एलोकेशन डिसाइड करने के लिए। तो ये फ्रेमवर्क जो है हमारा ब्रॉडली थ्री लेयर्स पे हम करते हैं। जो पहला लेयर है हम उसमें Valuations देखते हैं मार्केट की, और उसमें हम दो फैक्टर्स कंसिडर करते हैं। इसमें जो trailing price to earnings ratio होता है वो एक देखते हैं, और, और एक है जो earnings yield to bond yield ratio होता है।
जो इन अ वे आपको बताता है कि इक्विटी और डेट दोनों कंपैरेबल फ्रेम में कैसे उनकी Valuations हैं। तो ये दोनों पैरामीटर्स के बेसिस पे हम डिसाइड एक रेंज पे आ, आते हैं कि मार्केट के लिए आ, कि एलोकेशन के लिए इस मार्केट कंडीशन में कौन सा रेंज सही है। इसके बाद जो हम सेकेंड लेयर की अगर हम बात करें तो उस पर हम एक मैक्रो ओवरऑल मैक्रो एनवायरनमेंट को हम जांच करते हैं और हम ये देखते हैं कि ओवरऑल मैक्रो एनवायरनमेंट किस एसेट क्लास के लिए ज़्यादा फेवरेबल है at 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 some point in time and उसके उस पर फिर हम जो पहले रेंज हम जो अराइव किए उस पर हम ये इस रेंज इसके बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं कि हमें रेंज को बढ़ाना है कि कम करना है और ये हम मैक्सिमम दस प्रतिशत तक कर सकते हैं कि कम समझिए कि हमें पहले साइड पे पहले लेयर से हमें 40 टू 50 परसेंट रेंज आया तो हम इसमें उस 40 टू 50 को हम 50 टू 60 कर सकते हैं या फिर 30 टू 40 कर सकते हैं या फिर हम उसको वैसे ही छोड़ सकते हैं 40 टू 50 अगर हमें मैक्रो मैक्रो बहुत फेवरेबल या बहुत अनफेवरेबल ना लगे तो। तो ये जो हो गया ये सेकेंड लेयर हो गया और फाइनली जो ये रेंज इन दोनों चीज़ों के लेयर्स के बाद हम जो रेंज पे आते हैं उस रेंज को हम फंड मैनेजर्स को देते हैं इक्विटी साइड और डेट साइड पे और वो डिसाइड कर सकते हैं कि उस रेंज में उन्हें कहाँ पे रहना है, ऊपर ऊपर की तरफ रहना है या नीचे की तरफ रहना है। वो depending on the investable opportunity जो मार्केट में मार्केट प्लेस में वो जो सिक्योरिटीज़ के Valuations देख रहे हैं उसके बेसिस पे वो डायनामिकली वो डिसाइड कर सकते हैं कि रेंज में उनको कहाँ पे रहना है। तो इसी हिसाब से हम नॉर्मली हमारे जो balanced H D F C balanced advantage fund है उसका फ्रेमवर्क ऐसे काम करता है।
धन्यवाद श्रीनी। इसमें एक और चीज़ देखा गया है कि अगर आप इंडस्ट्री में नॉर्मली देखें कि हम लोगों का जो balance advantage H D F C balance advantage fund है, उसका जो इक्विटी एलोकेशन है वो अपने पीयर सेट से एवरेज के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा है। इस बारे में आपका क्या कहना है?
ज़रूर। सो सो ये आपने जो बात कही वो सही है कि हिस्टोरिकली जनरली हम अगर हम एवरेज हमारा एलोकेशन देखें तो जनरली पीयर सेट के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा रहा है। बट बट हमारा जो कोर अप्रोच है इस प्रोडक्ट को मैनेज करने का या जो फिलोसॉफी है आप बोल लीजिए, वो यही रहता है कि Wealth creation ऑब्जेक्टिव रहता है उसमें और एलिमेंट ऑफ वेल्थ प्रोटेक्शन रहता है। तो जब मार्केट आउट मार्केट सिचुएशन बहुत अनफेवरेबल रहे रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से तो हम इक्विटी एक्सपोजर प्रून करते हैं, अदरवाइज़ हम उसको ज़्यादा ही रखे हुए रहते हैं। आई मीन ट्रेडिशनली ऐसा ही हमने चलाया है इस प्रोडक्ट को। ऑब्वियसली लास्ट फ्यू कुछ महीनों से हमने इसके प्रोडक्ट को थोड़ा चेंज किया है। हमने इसमें एक्सप्लिसिटली हमने यूज़ करना शुरू किया है एक मॉडल बेस्ड फ्रेमवर्क जिसकी हमने अभी कुछ देर पहले आ, हमने डिस्कशन की उस पर। तो उस वजह से अभी आ, ये थोड़ा ज़्यादा मैक्रो और Valuations से ज़्यादा इम्पैक्ट होगा इस पर, तो वो थोड़ा और क्लोजली अलाइंड हो सकता है to these factors and hence हो सकता है कि आगे हम जैसे जाएं तो ये शायद ये जो गैप हम अब बात कर रहे हैं वो हो सकता है थोड़ा और uh, थोड़ा लिमिट हो जाए। बट हमारा जो कोर अप्रोच है, कोर फिलोसॉफी है इस प्रोडक्ट की, वो अभी भी अनचेंज्ड है। हम इसे अभी भी मानते हैं कि ये एक Wealth creation वाला प्रोडक्ट है जहाँ पे and and with an element of wealth protection embedded in it.
Shrini, SIP जिसे हम सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान कहते हैं वो आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया है। इसी का एक उल्टा जो कॉन्सेप्ट है जिसे हम SWP या सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान कहते हैं, और ये हाइब्रिड फंड से किस तरह से मेल करता है, इसके बारे में आप थोड़ा सा विस्तार पूर्वक बताएंगे तो अच्छा होगा।
नहीं, सो आपने जैसे कहा SWP या सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान अभी काफ़ी पॉपुलर है, पॉपुलर हो रहा है इंक्रीमेंटली जैसे हम बात कर रहे हैं, क्योंकि एक Tax efficient रूट है आपको Regular income फ्लो अगर आपके अपने इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट से निकालना ये करना चाहते हैं निकालना चाहते हैं तो ये एक अच्छा Tax efficient वे है to do it. And and मेरा मानना है कि हाइब्रिड फंड जैसे हमने बात किया उसमें Volatility कम रहती है, उतार चढ़ाव कम रहते हैं, तो किसी भी प्रोडक्ट में जहाँ पे उतार चढ़ाव कम हो वो जनरली मोर एमेनेबल रहता है ऐसी ऐसे टाइप ऑफ प्लान्स के लिए, क्योंकि uh, क्योंकि आप uh, बहुत वोलेटाइल एसेट क्लास में आप you don't want to take पैसा, you don't want to take income out when the asset class is down very meaningfully, but because of the lower volatility clearly it is more uh, uh, suitable for uh, uh, SWP kind of a uh, platform.
बिल्कुल बिल्कुल आपने सही बताया। जैसे अगर आप देखेंगे नॉर्मली जब हम लोग इक्विटी एसेट्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इक्विटी एसेट्स में उतार चढ़ाव काफ़ी रहता है, और हमने इसमें इस डिस्कशन में इस आ, में डिस्कस किया कि जब आप हाइब्रिड फंड्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हाइब्रिड फंड्स में Volatility कम होता है। Volatility का मतलब है कि रिस्क भी कम होता है, और ऐसे प्रोडक्ट से जब हम SWP यूज़ करते हैं जो एक रिटायरीज़ है जिनको एक रेगुलर बेसिस पे उनको कुछ पैसा चाहिए होगा, तो वो इस SWP का उपयोग करके एक अपना रेगुलर कैश फ्लो बना सकते हैं। एक ये भी कहावत है कि asset allocation is key to wealth creation, और HDFC में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिन्होंने 20 साल 25 साल समय अपना पूरा किया है और एक बहुत लंबा ट्रैक रिकॉर्ड है, तो आप उन सब प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं। And we want to say कि asset allocation is key to wealth creation and HDFC mutual fund makes it easy for you.
Mutual fund निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।